हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल और आप सब देख रहे हैं Plantworld. मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम Sansevieria प्लांट्स की केयर एंड प्रोपगेशन कैसे करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Sansevieria एक बहुत ही पॉपुलर हाउस प्लांट है जिसकी अराउंड 70 स्पीशीज़ हैं और ये एस्पेरेगेसियाई फैमिली को बिलोंग करता है, जो कि नेटिव है Africa, Madagascar and southern Asia से। इसको हम snake plant, mother in law's tongue या डेविल्स टंग के नाम से भी जानते हैं। ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट भी है जिसको आप इंडोर भी ग्रो कर सकते हैं। अगर आप प्लांट्स को इंडोर ग्रो करते हैं अपने घर की हवा को फ्रेश और प्यूरिफाई करने के लिए, तो ये एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा, क्योंकि Sansevieria plant 24 आवर्स कंटिन्यूसली आपको ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। ज़्यादातर प्लांट रात के समय फोटोसिंथेसिस ना होने के कारण CO2 release करते हैं, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। लेकिन स्नेक प्लांट रात में भी आपको ऑक्सीजन रिलीज़ करके देता है, इसलिए आप इसको अपने बेडरूम में भी ग्रो कर सकते हैं। ये एयर में से फॉर्मेल्डिहाइड, बेंजीन, जाइलिन जैसे हार्मफुल एयर पॉल्यूटेंट्स को एब्जॉर्ब करके आपको फ्रेश एयर देता है। तो दोस्तों, अब हम इसकी केयर के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि इसका सॉइल मिक्सचर कैसे प्रिपेयर करना है। इसका सॉइल मिक्सचर बनाने के लिए आप वन पार्ट लीजिए आप normal garden soil, one part लीजिए सैंड या बजरी, वन पार्ट लीजिए परलाइट, वन पार्ट लीजिए कोकोपीट और एक पार्ट लीजिए कंपोस्ट। इस कॉम्बिनेशन से आपका सॉइल मिक्सचर पोरस होगा और वेल ड्रेनिंग होगा, जो इसके लिए एक परफेक्ट सॉइल मिक्सचर रहेगा। नेक्स्ट, अब हम इसकी लाइट रिक्वायरमेंट पे बात करते हैं। स्नेक प्लांट्स को medium to bright indirect light पसंद होती है और अगर आप इनको मॉर्निंग की टू टू थ्री आवर्स की डायरेक्ट सनलाइट भी देंगे तो इनकी ग्रोथ बहुत ही फास्ट होएगी और प्लांट आपका हेल्दी रहेगा। स्नेक प्लांट को हम लो लाइट कंडीशंस में भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन लो लाइट कंडीशन में ग्रो करने से इसकी ग्रोथ बहुत ही स्लो रहेगी और आपका प्लांट लैगी भी रहेगा। दोस्तों, लो लाइट प्लांट का मतलब होता है कि वो लो लाइट टॉलरेंट है, यानी कि वो लो लाइट में भी सर्वाइव कर जाएगा। लेकिन अगर आप अपने प्लांट को लो लाइट में ग्रो करते हैं तो आप उसको वीकली वन डे के लिए ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में रखिए, या तो फिर आप उसको daily one to two hours के लिए ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में रखिए, जिससे वो अपनी हेल्दी ग्रोथ के लिए फूड प्रोड्यूस कर सके। नेक्स्ट, अब हम इसकी वाटर रिक्वायरमेंट्स पे बात करते हैं। दोस्तों, स्नेक प्लांट एक ड्रॉट टॉलरेंट प्लांट है, मतलब इसकी वाटरिंग रिक्वायरमेंट्स कम है।
आप इसको तभी वाटर करें जब इसका सॉइल टॉप से two to three inches dry लगे। विंटर्स में जब इसका डॉर्मेंट पीरियड होता है, यानी कि रेस्ट पीरियड होता है, तब आप महीने में एक बार ही वाटर करेंगे, तब भी इसके लिए वो सफिशेंट रहेगा। नेक्स्ट अब हम इसको फर्टिलाइज़र कब और कैसे देना है उसके बारे में बात करते हैं। आप इसके ग्रोइंग सीज़न में वन हैंडफुल ऑफ कंपोस्ट और लिक्विड सीवीड फर्टिलाइज़र को वंस अ मंथ फीड कर सकते हैं। Liquid seaweed fertiliser and balanced NPK fertiliser को आप मिक्स करके एज ए फॉलियर स्प्रे भी कर सकते हैं। विंटर सीज़न में आप इसको फर्टिलाइज़र मत दीजिए क्योंकि ये इसका रेस्ट पीरियड होता है। नेक्स्ट अब हम इसको फर्टिलाइज़र स्प्रिंग सीज़न में देंगे, यानी कि मार्च अप्रैल का जब महीना स्टार्ट होगा तब हम इसको फर्टिलाइज़र दोबारा से देना स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं स्नेक प्लांट को प्रोपोगेट कैसे कर सकते हैं। स्नेक प्लांट को हम ईजीली लीव से या अपने प्लांट को डिवाइड करके प्रोपोगेट कर सकते हैं और स्नेक प्लांट को आप वाटर प्रोपोगेट भी कर सकते हैं। इसको लीव से प्रोपोगेट करने के लिए आप इसकी लीव के टू टू थ्री इंचेस के पीसेस लेके सॉइल में प्रेस कर दीजिए। विद इन अ मंथ इसकी रूट्स डेवलप होके सॉइल के नीचे से न्यू बेबी प्लांट्स निकल आएंगे और आपको एक नया प्लांट मिल जाएगा। और अगर आप अपने प्लांट को डिवीजन मेथड से प्रोपोगेट करना चाहते हैं तो आप अपने प्लांट को पहले पॉट में से निकाल लीजिए, फिर इसके डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स को इंडिविजुअली सेपरेट करके आप पॉट में लगा सकते हैं। और अगर आपको वाटर में प्रोपोगेट करना है तो आप इसकी लीफ को कट करके वाटर में डिप कर दीजिए और वंस अ वीक इसका वाटर चेंज करते रहिएगा रेगुलरली, तो उससे भी आपका ये प्रोपोगेट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी है इसके लिए मैं वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो आप लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही ब्यूटीफुल इंडोर प्लांट है और जैसे कि मैंने आपको बताया था ये 24 आवर्स आपको ऑक्सीजन देता है। तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए bye, happy gardening and thanks for watching.